दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं जीके सैनी फिर से आप सभी का YouTube channel target only GK में स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे जो बीएसटीसी का जो पेपर हो रखा है, बीएसटीसी का जो आज पेपर हो रखा है उनकी हम बात करेंगे आपके साथ में दोस्तों। तो आप शुरू कीजिए हमारा सॉल्यूशन, बिल्कुल सॉल्यूशन करेंगे ए से लगाकर जेड तक पूरा का पूरा हम सॉल्यूशन करने वाले हैं आपके साथ में। तो आप सभी का स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं दोस्तों। तो शुरू करने की बात करते हैं तो आज का जो पहला क्वेश्चन है उनकी हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे दोस्तों। थोड़ी देर जो हो जाए कि कौन मैं कर दूँ, ठीक है। तो ये शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हेला ख्याल दंगल राजस्थान में किस जिले की प्रसिद्ध है? सबसे पहला जो क्वेश्चन था बीएसटीसी का इक्यावन नंबर क्वेश्चन था हेला ख्याल। तो आप हमें इसका जो आंसर है वो कमेंट के जरिए बिल्कुल दे सकते हैं दोस्तों। हम इंतजार करेंगे कि आप हमें कमेंट के जरिए आंसर दें। और इसका जो सही आंसर है हेला ख्याल दौसा की। हेला ख्याल कहाँ की प्रसिद्ध है? दो दौसा की प्रसिद्ध है। बिल्कुल सही आंसर आपने बताया, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन से पिछवाया कला का संबंध किससे है? बिछवाया कला, ये क्वेश्चन जो है राजस्थान पुलिस के अंदर भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि राजस्थान पुलिस के अंदर बात करेंगे राजस्थान जीके का में साठ क्वेश्चन पोर्शन है, ये क्वेश्चन भी पूछे गए थे राजस्थान के एग्जाम के अंदर। बिल्कुल जो दो नंबर क्वेश्चन है, पिछवाया कला किससे है? श्री कृष्ण से है। किससे है? श्री कृष्ण से है। ये पिछवाया कला नाथद्वारा राजसमंद की है और पिछवाया श्री कृष्ण से संबंधित है। इसका जो सही आंसर है बी डी है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन से देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है तीन नंबर क्वेश्चन है दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व किसका था? ये न्यूनतम जनसंख्या घनत्व किस जिले के थे? और तो बाड़मेर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, चूरू, बीकानेर और जैसलमेर, चूरू। तो इसमें जो सबसे पहले ऑप्शन की बात करते हैं तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा सबसे पहले इसका मैं जैसलमेर और बीकानेर आएगा, ये ध्यान रखना। तो सही आंसर तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल आपका जो तीन नंबर आंसर हो जाएगा सही। अगला जो चार नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, चार नंबर क्वेश्चन है राजस्थान में प्रथम पवन ऊर्जा संयंत्र की स्थापना कहाँ की गई थी? तो बिल्कुल चौपन नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, नहीं चार नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे। राजस्थान का पूरा बीएसटीसी का जो आज पेपर हुआ उनकी हम राजस्थान जीके की सॉल्यूशन कर रहे हैं। बिल्कुल क्वेश्चन सिंह ने बताया बिल्कुल अमर सागर है जैसलमेर के अंदर, बिल्कुल पहली परियोजना अमर सागर जैसलमेर के अंदर है, बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, बारी आभूषण कहाँ पहना जाता है? बारी आभूषण कहाँ पहना जाता है? बिल्कुल जो इसका जो सही आंसर है दोस्तों, ये बारी आभूषण कानों के अंदर पहना जाता है। बाली तो ये कौन सा कानों के अंदर पहना जाने वाला आभूषण है, कानों के अंदर पहना जाने वाला आभूषण है। उसके बाद देखिए छह नंबर क्वेश्चन, महाराणा प्रताप का राज्य तिलक कहाँ हुआ? दोस्तों फिर से आप सभी का स्वागत है, आप हमें कमेंट के जरिए बिल्कुल क्वेश्चन सहित आंसर दे सकते हैं। महा, महाराणा प्रताप का राज्य तिलक कहाँ हुआ? चावंड, गोगुंदा, कुंभलगढ़ और उदयपुर। देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन सही देता है। बिल्कुल देखते हैं, अभी गोगुंदा बताया गया है और देखते हैं और कौन देते हैं सर। बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस की बात करते हैं। राजस्थान पुलिस के लिए वो अभी बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन जो बीएसटीसी का है उसकी हम बात करेंगे तो इसका जो सही आंसर है वो बिल्कुल गोगुंदा आंसर है। सही आंसर कौन सा है? गोगुंदा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने रतन सिंह के दर, दरबार से निकलकर निकाल दिया गया तथा बाद में वह अलाउद्दीन खिलजी के शरणों में पहुंचा। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये पद्मिनी से संबंधित है। पद्मिनी पद्मिनी अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ के शाखे की बात करते हैं। प्रथम शाखा की बात है, तेरह सौ जो तेरह सौ तीन के अंदर जो शाखा हुआ था उनके रिलेटिव हुए हैं। बिल्कुल इसका जो सही आंसर है चेतन, चेतन राघव। बिल्कुल जो आंसर है राजेश द्वारा बताया गया है बिल्कुल सही है, चेतन राघव। अगला क्वेश्चन है जो आठ नंबर क्वेश्चन है, उदयपुर में भोमट का संबंध किस जिले से है? उदयपुर, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, अलवर। बिल्कुल आप बता सकते हैं इसका जो सही आंसर राजस्थान में भोमट क्षेत्र का संबंध। और इसका जो सही आंसर है भोमट का संबंध किससे? भोमट उदयपुर से संबंधित है। भोमट का संबंध किससे? उदयपुर जिले। तो इसका सही आंसर क्या है? उदयपुर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। राजस्थान की प्रथम फिल्म, राजस, प्रथम राजस्थानी फिल्म का नाम क्या है? प्रथम राजस्थानी फिल्म का नाम क्या है? बिल्कुल ये कांस्टेबल के अंदर 2013 के अंदर पूछा गया था। बिल्कुल क्वेश्चन से है, कांस्टेबल के अंदर 2013 के अंदर पूछा गया था ये क्वेश्चन। प्रथम राजस्थानी फिल्म का नाम क्या है? बिल्कुल राजेश, बिल्कुल आपका आंसर बिल्कुल सही है, नजराना फिल्म है। इसका जो सही आंसर क्या है? नजराना फिल्म है। उसके बाद में हम दस नंबर क्वेश्चन की हम बात करते हैं, तो इसमें देखिए दस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। राजस्थान में मुख्यमंत्री के रूप में सर्वाधिक बार शपथ किसने दिलाई ली? किसने सर्वाधिक? मोहनलाल सुखाड़िया, हरदेव जोशी, हरदेव जोशी या भैरव सिंह। भैरव सिंह शेखावत हीरालाल देवपुरिया और चरण सिंह और ये देखते हैं, बिल्कुल देखते हैं क्या इसका सही आंसर है। बिल्कुल देखते हैं। अभी तक कमेंट दोस्तों, अभी तक आप कमेंट नहीं आ रहे हैं, बहुत ही जो है उसका आंसर। ये क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस हैं दोस्तों। इसका जो सही आंसर है मोहनलाल सुखाड़िया और हरदेव जोशी। सही आंसर क्या है? मोहनलाल सुखाड़िया और हरदेव जोशी। इनमें से भैरों सिंह शेखावत ने अपने कार्यकाल में सबसे ज्यादा बजट पेश किया। ये सवाल भी पूछा गया था कि किस मुख्यमंत्री ने सर्वाधिक बार बजट पेश किया, तो भैरू भैरों सिंह शेखावत ने सर्वाधिक बार क्या किया? बजट पेश किया था, चार बार। बिल्कुल सही है। उसके बाद में देखिए, उसके बाद में अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डेगाना क्षेत्र में राजस्थान की खान को, डेगाना, डेगाना बिल्कुल डेगाना है जो नागौर के अंदर है। मैग्नीशियम, कोयला, टंगस्टन, लोहा। बिल्कुल जो आपका देखते हैं सर्वप्रथम आंसर बिल्कुल सी आंसर राजेश बिल्कुल सही है। टंगस्टन जो डेगाना नगर वो किसके लिए प्रसिद्ध है? टंगस्टन के लिए प्रसिद्ध है। बिल्कुल नरेश राजेश आपका जो आंसर है बिल्कुल सही है। ये राजस्थान पुलिस के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्योंकि राजस्थान पुलिस का पार्ट कितना है? चार, साठ क्वेश्चन है, तो इसमें तो इसका सही आंसर हो गया, इसका सही आंसर हो गया। अब इसकी हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है बासठ नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। बस अरे बोड़ा बासठ नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। राजस्थान के गांधी किसे कहा जाता है? राजस्थान का गांधी भोगीलाल पांड्या को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? भोगीलाल पांड्या को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है जो साठ नंबर क्वेश्चन, तिरसठ नंबर, तेरह नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय कहाँ स्थित है? और इसका जो सही आंसर है वो जयपुर के अंदर। पक्षी चिकित्सालय कहाँ है? जयपुर के अंदर है। तो पक्षी चिकित्सालय कहाँ है? जयपुर के अंदर है, ये आपको ध्यान में रखना है। पक्षी चिकित्सालय जयपुर, पक्षी चिकित्सालय जयपुर। ये सवाल राजस्थान पुलिस के अंदर उन्नीस सौ बारानवे के इक्यानवे बारानवे के अंदर पेपर हुआ था, उसके अंदर पूछा गया था। उसके बाद देखिए जो चौसठ नंबर क्वेश्चन से लाग बाग क्या है?
लाग बाग क्या है? चिड़िया के नाम, तोफ के नाम, किसानों द्वारा पर आरोपित कर। बिल्कुल इसका जो सही आंसर है, किसानों के द्वारा जो कर लिए जाते हैं उसे लाग बाग कहा जाता है। इसका जो सही आंसर है, किसानों के ऊपर जो आरोपित कर हैं वो लाग बाग कहा जाता है। उसके बाद में देखते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन, पैंसठ नंबर क्वेश्चन, राजस्थान अपना वर्तमान, जो राजस्थान के अंदर जो वर्तमान है, जो राजस्थान के अंदर वर्तमान, राजस्थान वर्तमान में स्वरूप कब आया था? तो इसका जो सही आंसर है 1956 के अंदर, 1 नवंबर 1956 के अंदर आया था। वर्तमान राजस्थान 1 नवंबर 1956 के अंदर। तो बिल्कुल जो इसका जो सही आंसर है पंद्रह पैंसठ नंबर क्वेश्चन में उन्नीस सौ छप्पन, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के अंदर। बिल्कुल अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। अगला हमारा जो क्वेश्चन है, राजस्थान शब्द का पहली बार प्रयोग किस इतिहासकार ने किया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन से पूछा गया था आरएस के अंदर, पटवारी के अंदर और ग्राम सेवक के अंदर भी पूछा गया था। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो आप ही इस क्वेश्चन से रिलेटिव क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, बन सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को आप ही बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है प्रत्यक्ष एग्जाम की दृष्टि से। तो इसका जो सही आंसर है वो कर्नल जेम्स टॉड। इसका जो सही आंसर है वो है colonel James Tod. Colonel James Tod ने बताया बिल्कुल कि राजस्थान शब्द का उल्लेख भी किया था कर्नल जेम्स टॉड द्वारा, और इसका जो सही आंसर है कर्नल जेम्स टॉड। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कालीबंगा जो एक ऐतिहासिक स्थान है वो राजस्थान में कहाँ है? बिल्कुल ये सभ्यता से संबंधित है दोस्तों। किससे संबंधित है? सभ्यता से संबंधित है। ये जो क्वेश्चन हैं 67 बीएसटीसी का पेपर्स आपके लिए लेके आ रहे हैं राजस्थान जीके का। तो इसमें जो सही है कालीबंगा का ऐतिहासिक स्थान कहाँ है? कालीबंगा बिल्कुल गंगानगर में है, और इसका जो सही रिलेटिव है वो हनुमानगढ़ में है, लेकिन हनुमानगढ़ यहाँ ऑप्शन में नहीं है, तो क्या आ जाएगा आपका गंगानगर। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, 68 नंबर की बात करते हैं। ताम्र संस्कृति के चिन्ह किसे मिले? तांबे के। ताम्र संस्कृति या ताम्र संस्कृति किसे कहा जाता है? किसी, किस जननी को कहा जाता है? तो इसका जो ताम्र युगीन जननी है वो बनास आयड़ उदयपुर के अंदर है, और इसका जो सही आंसर क्या है? उदयपुर है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सीरवी जाति, जाति खेती से जुड़ी अधिकांश सीरवी जाति राजस्थान में कहाँ निवास करती है? बिल्कुल सीरवी जनजाति होती है, सीरवी।
सिरवी जनजाति। देखते हैं 69 का कौन सबसे पहले आंसर देते हैं। सिरवी जनजाति बिल्कुल जो आंसर बताए हैं ये कोटा, कोटा के अंदर नहीं है दोस्तों। इसका जो सही आंसर है ज्यादातर पूछी जाए तो आपको जोधपुर के अंदर भी नहीं है, जयपुर के अंदर है सबसे ज्यादा, उसके बाद में भरतपुर के अंदर है दोस्तों। तो ये आपको ध्यान रखना, जयपुर और भरतपुर। और इसमें जो एग्जाम के इसमें जो सही आंसर होगा वो जयपुर के अंदर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मेवाड़ के सिसोदिया निम्न में से मानते थे। मेवाड़ के अंदर है सिसोदिया अपने आप को किस वंश के मानते थे? 20 नंबर क्वेश्चन, 70 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं इस प्रकार से 70 नंबर क्वेश्चन की। मेवाड़ में सिसोदिया, सिसोदिया वंश बिल्कुल अपने सूर्यवंशी मानते थे। किसको मानते हैं? सूर्यवंशी मानते थे। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की पहल औपचारिक व्याकरण लिखी गई थी, किसके द्वारा लिखी गई थी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। राजस्थानी की पहली औपचारिक व्याकरण की निम्न द्वारा किसके द्वारा लिखी गई है? इसका जो सही आंसर है उद्बोधन सूरी दोस्तों। सही आंसर क्या है? उद्बोधन सूरी द्वारा लिखित पुस्तक है। उसके बाद में देखिए, उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, संगीत के जयपुर घराने के प्रसिद्ध संगीतकार कौन माने जाते हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो भीम सिंह जोशी। सही आंसर क्या है? भीम सिंह जोशी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राजस्थान की फड़ चित्रकारी चित्रकला में स्कूल, बिल्कुल स्कूल जुड़ी हुई है। राजस्थान के फड़ चित्र, फड़ का मतलब शाहपुरा भीलवाड़ा, शाहपुरा भीलवाड़ा, भीलवाड़ा उस समय किसमें आएगा? मेवाड़ स्कूल के अंदर। इसका सही आंसर क्या है? मेवाड़। सही आंसर मेवाड़। अगला क्वेश्चन देखिए, कालबेलिया, कालबेलिया नृत्य राजस्थान के किस जिले में कालबेलिया नृत्य है? दोस्तों अगर कालबेलिया नृत्य की जो स्कूल पूछी जाए, स्कूल कहाँ है, तो आमेर जयपुर के अंदर है। आमेर जयपुर के अंदर स्कूल है, लेकिन आपको ये सवाल पूछा गया है कि ये किससे संबंधित है? कालबेलिया जो नृत्य किस जिले से संबंधित है? जैसलमेर, जैसलमेर से संबंधित है। और स्कूल आपको पूछ लिया जाए, स्कूल कहाँ है? आमेर जयपुर के अंदर है। कहाँ है? आमेर जयपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए, बगरू छपाई राजस्थान में कौन सा हिस्सा होता है? बगरू के लिए बिल्कुल जयपुर है। बगरू के लिए कौन सा स्थान है? जयपुर। उसके बाद देखिए बाला किला, ये सवाल कांस्टेबल के अंदर पूछा गया, बाला किला कहाँ स्थित है? बाला किला अलवर के अंदर है। कहाँ है दोस्तों बाला किला? अलवर के अंदर है। बाला किला कहाँ स्थित है? अलवर के अंदर स्थित है। अगला देखिए, राजस्थान में सबसे लंबे समय तक कार्यकाल किस मुख्यमंत्री का रहा? तो इसका जो सही आंसर है मोहनलाल सुखाड़िया का। सही आंसर क्या है? मोहनलाल सुखाड़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दौलत राम सागर को राजस्थान में संबोधित किया जाता है, तो ये दौलत राम सारण है, इसे बाबूजी के नाम से जाना जाता है। किससे नाम से जाना था? बाबूजी के नाम से जाना जाता है। अगला देखिए, राजस्थान विकास पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? बिल्कुल अच्छा करंट का क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसका सही आंसर है ब्रजमोहन लाल। सही आंसर ब्रजमोहन लाल। अगला क्वेश्चन देखिए, चौथी विधानसभा के सभापति कौन है? इसका जो बिल्कुल सही आंसर है वो कैलाश मेघवाल। सभापति पूछा तो कैलाश मेघवाल है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में वर्षा का समय कितनी बार होता है? वर्षा का समय कितनी बार होता है? एक इस तीन चरणों के अंदर होता है। कितने चरणों के अंदर होता है? चीर तीन चरण होते हैं राजस्थान में वर्षा का, तीन चरण। अगला देखिए, तीन, इंदिरा गांधी नहर की आवश्यकता है बरसात के लिए, सर्दियों के लिए, पानी के अभाव के लिए, अत्यधिक गर्मी के लिए। बिल्कुल पानी का अभाव था इसलिए यहाँ इंदिरा गांधी नहर लाई गई, इंदिरा गांधी नहर लाया गया। पानी आता है, पानी के अभाव के कारण यहाँ पानी की कमी है, इसलिए यहाँ इंदिरा गांधी नहर लाई गई। अगला क्वेश्चन देखिए, लूनी नदी का उद्गम स्थान कहाँ से होता है दोस्तों? ये अजमेर से होता है, नागपाड़ अजमेर से। कहाँ से होता है? नागपाड़ अजमेर से। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की जो प्रसिद्ध चांद बावड़ी कहाँ है? दौसा के अंदर है चांद बावड़ी, आभानेरी दौसा। चांद बावड़ी कहाँ है? आभानेरी दौसा के अंदर स्थित है। अगला देखिए, नीला शहर है, ब्लू सिटी जोधपुर को कहा जाता है। ये सवाल ब्लू सिटी किसे कहा जाता है? जोधपुर शहर को ब्लू सिटी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, गार्डन बाग, गार्डन बाग कहाँ है? ये जैसलमेर के अंदर है। बड़ा बाग है जैसलमेर के अंदर, गार्डन बाग बड़ा बाग। इसका जो सही आंसर है वो जैसलमेर है। क्या है? जैसलमेर, बिल्कुल जैसलमेर। अगला क्वेश्चन, विजय सिंह पथिक द्वारा राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने एक समाचार पत्र निकाला उसका नाम क्या है? इसका आप हमें कमेंट के जरिए आंसर देंगे दोस्तों, और उसके बाद में अगर नहीं मिले तो हम आपको कमेंट के जरिए देंगे, बिल्कुल इसका आंसर आपको सामने दिया जाएगा। उसके बाद में देखिए, हबीब तनवीर की फिल्म चरणदास चोर राजस्थान के इस, किसके इसके लेखक कौन थे? इसका जो लेखक हैं दोस्तों वो बता देते हैं हरीश बादानी।
हरीश बादानी। करंट का सवाल है। अगला देखिए, राजस्थान में निम्न में से पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, पद्म श्री पद्म विभूषण से द्वारा। यह भी करंट का क्वेश्चन है दोस्तों। और इस प्रकार से कमल कोठारी को भी नवाजा गया है, तो इसका जो सही आंसर कमल कोठारी भी है। अगला देखिए, कमलेश नागर कोटी भारत अंडर 19 विश्व कप में निम्न में से कब खेले गए? और इसका जो सही आंसर है 19 नंबर क्वेश्चन का, तो इन्होंने 2016 के अंदर अंडर 19 में खेले गए थे विश्व कप के अंदर। उसके बाद देखिए राजस्थान में शुष्क रेगिस्तान में भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किससे जुड़ा होता है? तो पाकिस्तान से जुड़ा हुआ। किससे जुड़ा हुआ है? पाकिस्तान के साथ में जुड़ा हुआ है। उसके बाद में अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, उत्तरी अरावली के क्षेत्र में कौन सा जिला, उत्तरी अरावली की बात करते हैं, उत्तरी अरावली के दिन कौन सा जिला सम्मिलित है? उत्तर उत्तरी अरावली की हम बात करते हैं तो इसका जो सही आंसर है, उत्तरी अरावली की हम बात करने वाले हैं, इसमें जो सही जिला पूछा गया, उत्तरी अरावली क्षेत्र में राजस्थान निम्न में से जिला शामिल है, दौसा का किला कौन सा है? दौसा जिला शामिल है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पंचायती राज व्यवस्था भारत में कब प्रारंभ, नागौर के अंदर कब प्रारंभ की गई थी? की गई थी तो उन्नीस सौ उनसाठ के अंदर प्रारंभ की गई। कहाँ प्रारंभ की गई? उन्नीस सौ उनसाठ के अंदर प्रारंभ की गई थी नागौर के अंदर, बगदरी गांव नागौर से उन्नीस सौ उनसाठ के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए, मीना मीणा जनजाति है, उसके जो परम उसे क्या कहते हैं? पटेल कहा जाता है। प्रमुख नेता को क्या कहा जाता है? पटेल कहा जाता है। इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पंचानवे नंबर क्वेश्चन से 95 है, एन एच आठ मुंबई से जो जोड़ते हैं राजस्थान में इसकी लंबाई कितनी है? तो ये बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, राजस्थान में इसकी लंबाई सात सौ बीस के आस बीस है, सात सौ बीस। और अभी जो बात करते हैं ये सात सौ बीस भी है, बताए गए पाँच सौ बीस है। और अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई है? तो 2009 के अंदर की गई। केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना 2009 के अंदर की गई है। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों 97, इसका जो सही आंसर है 2017 का हिंदी साहित्य दिल्ली द्वारा जो पुरस्कार दिया गया है वो बी एल व्यास को दिया गया है। ये करंट का आंसर है, किसके द्वारा? बी एल व्यास को द्वारा दिया गया। उसके बाद में वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर की गई थी, उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर की गई थी। उसके बाद में हम बात करते हैं राजस्थान में मानव अधिकार आयोग की पहली महिला कौन थी, थी? तो कांता कुमारी भटनागर थी पहली महिला। और उसके बाद सौ नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन बनी थी? तो कुशल सिंह बनी थी। कौन बनी थी? कुशल सिंह बनी थी। इस प्रकार से हमारा जो है सौ बी एस टी सी का सौ पचास क्वेश्चन से उन्होंने हमका सॉल्यूशन किया। कैसा लगा आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइए दोस्तों। ऐसा ही रीजनिंग का सॉल्यूशन जरूरत है तो आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइए। बिल्कुल कैसा लगा एक ऐसा ही वीडियो के साथ में फिर से दोस्तों हम आपसे क्षमा मांगते हैं क्योंकि दुविधा हुई है इसके अंदर कुछ कारण। एक ऐसा ही वीडियो के साथ में फिर से दोस्तों, तब तक नमस्कार।